Hello students, welcome to study 24 Udaipur. आज के इस वीडियो में हम sampling errors and non sampling errors, जिसे हिंदी में प्रतिचयन त्रुटियां और अप्रतिचयन त्रुटियां कहा जाता है, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। देखिए, कोई भी सर्वे होता है या जो डेटा कलेक्ट किए जाते हैं या कोई भी स्टैटिकल स्टडी होती है, तो इन स्टडी में बहुत सारे एरर्स आते हैं, बहुत सारी गलतियां, मिस्टेक हो सकती हैं। जैसे कि मिस्टेक एरर्स का मतलब एक तरह से क्या होता है कि जो डेटा कलेक्ट किया जा रहा है उसके लिए जो भी मेथड यूज़ की गई है, अगर हम गलत मेथड का यूज़ कर लें या जो डेटा कलेक्ट किए गए हैं उनमें जानबूझकर या अनजाने में किसी प्रकार की गलती हो जाती है, तो जैसे कि हमने कोई अंक है उसमें थर्टीन की जगह उसको हमने एंट्री करते वक्त थर्टी वन लिख दिया, तो इस तरीके से बहुत सारी जो गलतियां हैं, त्रुटियां हैं, वो डेटा जब कलेक्ट किया जाते हैं उसमें हो जाती हैं। तो कोई भी स्टैटिकल सर्वे होता है, जो डेटा कलेक्ट किए जाते हैं या किसी भी प्रकार की जो स्टडी की जाती है, सर्वे किए जाते हैं, तो उनमें बहुत सारे एरर आते हैं। और हमेशा कितनी भी सावधानी रखी जाए, कितनी भी उसकी प्रिकॉशंस रखी जाए, या जो सैंपल लिए जा रहे हैं वो कितने भी रिप्रेजेंटेटिव क्यों ना हो, उसमें मिस्टेक हमेशा होगी। एरर्स जो हैं वो स्टैटिकल सर्वे में आते ही आते हैं। इसकी एक तरह से इसका नेचर कह सकते हैं, इसकी हम प्रकृति कह सकते हैं कि स्टैटिकल सर्वे जो होता है उसकी प्रकृति होती है, नेचर ही ऐसा होता है कि उसमें कुछ एरर्स आते हैं और उन एरर्स को, उन त्रुटियों को हम ठीक कर सकते हैं। जब डेटा कलेक्ट करते हैं या जो भी हम सर्वे कर रहे हैं उस समय एक तरह से प्रिकॉशंस, सावधानी रख के इन त्रुटियों को, इन गलतियों को एक तरह से ठीक किया जा सकता है। अब देखिए, गलतियां जैसे कहाँ कहाँ पे आती हैं, जैसे कि जो डेटा कलेक्ट कर रहे हैं उसमें अगर कोई बायस्ड पक्षपात अगर हो जाती हैं, या फिर डेटा कलेक्ट करने के लिए हमने जो शेड्यूल, अनुसूची या जो प्रश्नावली का यूज़ किया है, तो उस प्रश्नावली के जो क्वेश्चनरी होती हैं उसकी बहुत सारी डीमेरिट्स हो सकती हैं, या फिर हम जो सर्वे कर रहे हैं उसमें जो हमारे डिफरेंट आइटम्स हैं उनकी जो हमारी डेफिनेशंस हैं वो अलग हो सकती हैं यूनिवर्स के कंपैरिजन में अगर हम कर रहे हैं, या फिर जो मेथड्स हम यूज़ कर रहे हैं वो एक तरह से गलत रीतियों का अगर प्रयोग कर लें, या जैसे कि जिस एवरेज माध्य का हमको यूज़ करना है उस माध्य का यूज़ नहीं करके हम किसी और का यूज़ कर लें, या जो टेबुलेशन कर रहे हैं या जो अप्रोक्सीमेशन होता है, अप्रोक्सीमेट में जैसे कि हम किसी नंबर को आ, ऐसे लिखते हैं कि जैसे वन थाउजेंड एट है, इसको अगर हम राउंड फिगर में जैसे वन थाउजेंड टेन लिखते हैं, तो ये जो अप्रोक्सीमेशन होता है इसमें बहुत सारे जो हम निष्कर्ष निकाल रहे हैं, इंटरप्रिटेशन करते हैं, तो उस समय अगर हम कुछ बातों का ध्यान नहीं रखें, प्रिकॉशन नहीं रखें, सावधानी अगर नहीं रखते हैं, तो इस स्थिति में बहुत सारी त्रुटियां हो जाती हैं। तो बेसिकली अगर हम कहें कि ये जो सर्वे किया जाता है उनमें जो त्रुटियां होती हैं, जो एरर्स आते हैं, उनको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो होती हैं प्रतिचयन त्रुटियां, जिसको Sampling Errors कहा जाता है, और दूसरी होती हैं अप्रतिचयन त्रुटियां, Non sampling errors. सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि ये प्रतिचयन त्रुटियां क्या होती है, Sampling Errors क्या होते हैं। जैसा कि नाम से समझ में आ रहा है कि सैंपल जो हम लेते हैं उसमें किसी तरीके से कोई एरर्स आ जाती हैं। देखिए, जब हम स्टैटिकल सर्वे करते हैं तो दो तरीके से सर्वे किया जा सकता है, एक तो सेंसस मेथड का यूज़ करके और दूसरा सैम्पलिंग मेथड का यूज़ करके। सेंसस मेथड में क्या होता है कि जो भी हमारा यूनिवर्स है, जो पॉपुलेशन है, मतलब जो हमारा स्टैटिकल सर्वे है उससे रिलेटेड जितने भी यूनिट्स हैं, अगर हम सारी यूनिट को लेते हैं तो उसको हम क्या कहते हैं, यूनिवर्स कहते हैं, पॉपुलेशन कहते हैं। और मेथड कौन सी होती है, सेंसस मेथड होती हैं। लेकिन जब हम हमारे सर्वे में इन सारे यूनिट को जो यूनिवर्स में हैं, जो हमारे इन्वेस्टिगेटर एरिया से रिलेटेड हैं, उन सभी यूनिट को नहीं लेकर हम इनमें से क्या करते हैं, कुछ को सेलेक्ट कर लेते हैं, मतलब कुछ को सैंपल के तौर पर ले लेते हैं। तो उस मेथड को हम क्या कहते हैं, सैम्पलिंग मेथड कहते हैं। और जब हम सैंपल लेते हैं, क्योंकि सैंपल एक तरह से क्या होता है, पूरा जो यूनिवर्स है उसी का एक पार्ट होता है, ये हमारा पूरा यूनिवर्स है, ठीक है, उसी का एक पार्ट होता है, छोटा पार्ट होता है, उसी को लेकर हम स्टडी कर रहे हैं और इससे हमारे जो निष्कर्ष आते हैं, ठीक है, इस छोटे से पार्ट के जो निष्कर्ष आते हैं उसी को हम क्या करते हैं, पूरे यूनिवर्स के ऊपर लागू करते हैं, उसको एक तरह से अप्लाई करते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है कि कुछ प्रॉब्लम भी आ सकती हैं, कि जैसे इस पूरे यूनिवर्स का जो एवरेज है, ठीक है, माना कि जैसे कि इसमें सौ जने हैं, एक गांव है, इसमें सौ जने हैं और सौ लोग हैं, इनकी जो एवरेज इनकम है वो कितनी है, फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। लेकिन हमने क्या किया, इनमें से जैसे दस लोगों को सैंपल के तौर पर ले लिया, उनकी इनकम को ले लिया और उनका एवरेज निकाला, दस लोगों की इनकम का एवरेज निकाला, वो कितना आ रहा है, फोर थाउजेंड आ रहा है। अब हमने क्या किया, ये जो सैंपल लिए हैं इससे हमने जो एवरेज निकाला उसको हम क्या कर रहे हैं, इस पूरे यूनिवर्स पर अप्लाई कर रहे हैं। लेकिन पूरे यूनिवर्स में जब हमने सारी यूनिट ली थी तो उसका एवरेज कितना है, फाइव थाउजेंड है। लेकिन हम जो स्टडी कर रहे हैं, ठीक है, ये हमको पता नहीं है, हम स्टडी कर रहे हैं उसमें हम क्या ले रहे हैं, कुछ सैंपल के तौर पर जैसे कुछ यूनिट होती हैं उस सेंसस सैंपल में से, और सॉरी उस यूनिवर्स में से, पॉपुलेशन में हम क्या कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर इसका हम एनालिसिस करते हैं और इसका जो कंक्लूजन आता है, जो रिजल्ट आता है, उसको हम पूरे यूनिवर्स पर अप्लाई करते हैं। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है, इस यूनिवर्स की जो ओरिजिनल वैल्यू है और इस सैंपल सर्वे की जो वैल्यू आई है, एस्टिमेटेड वैल्यू, इन दोनों के बीच में एक तरह से क्या होता है, डिफरेंस की। जैसे ओरिजिनल जो एवरेज है इस पूरे यूनिवर्स का वो कितना है, फाइव थाउजेंड, लेकिन हमने सैंपल मेथड का यूज करके जो एवरेज निकाला वो कितना आया, फोर थाउजेंड ही आया है। तो इन दोनों के बीच में ये जो वन थाउजेंड का डिफरेंस है इसको एक तरह से हम क्या कहते हैं, प्रतिचयन त्रुटि कहते हैं, सैम्पलिंग एरर कहते हैं। तो सैम्पलिंग एरर एक तरह से क्या होती है, प्रतिदर्श आकलन जो हम करते हैं, एस्टिमेटेड जो सैम्पलिंग वैल्यू होती है हमारी, और पूरे यूनिवर्स का जो वास्तविक मूल्य होता है, वास्तविक मूल्य, एक्चुअल वैल्यू जो होती है उसमें से अगर हम एस्टिमेटेड मूल्य को, एस्टिमेटेड जो वैल्यू होती है उसको लेस कर दें, या इन दोनों का जो डिफरेंस होता है उसी को एक तरह से क्या कहा जाता है, सैम्पलिंग एरर। या सैम्पलिंग एरर को एक तरह से हम स्टैटिस्टिकल एरर भी कह सकते हैं। प्रतिचयन त्रुटियां एक तरह से कौन सी होती हैं, सांख्यिकी त्रुटियां होती हैं। दोनों एक ही बात है। अगर हम सैम्पलिंग एरर की बात कर रहे हैं इसका मतलब किससे है, स्टैटिस्टिकल एरर से ही होता है। तो स्टैटिस्टिकल एरर जो हमारा है इसको सैम्पलिंग एरर कहते हैं। तो सैम्पलिंग एरर हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, parametric value minus estimated value, या पैरामेट्रिक वैल्यू की जगह हम यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू भी लिख सकते हैं। एक्चुअल वैल्यू में से अगर हम एस्टिमेटेड वैल्यू होती है उसको माइनस कर दें तो इन दोनों के डिफरेंस को क्या कहा जाएगा, सैम्पलिंग एरर कहा जाएगा। अब यहाँ पर पैरामेट्रिक वैल्यू का मतलब क्या है, जो पूरा हमारा यूनिवर्स है उस यूनिवर्स की जो एक्चुअल वैल्यू होगी इसी को एक तरह से हम क्या करते हैं, पैरामेट्रिक वैल्यू कहते हैं। पैरामेट्रिक वैल्यू का मतलब जब यूनिवर्स में जितनी भी यूनिट्स होती हैं उन सभी यूनिट्स को लेकर जो हम स्टडी करते हैं उनसे हमारे पास में जो रिजल्ट आते हैं, जो वैल्यू आती है, वो वैल्यू क्या कहलाएगी, पैरामेट्रिक वैल्यू। और इस पूरे यूनिवर्स में से हम कुछ यूनिट्स को सेलेक्ट कर लेते हैं, कुछ सैंपल ले लेते हैं और इससे जो हम एवरेज निकालेंगे वो एक तरह से क्या आएगा हमारा एस्टिमेटेड वैल्यू। तो इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है पैरामेट्रिक वैल्यू या जो पूरे यूनिवर्स का, पूरी पॉपुलेशन का जो एवरेज है उसको हम पैरामेट्रिक वैल्यू कह सकते हैं, एक्चुअल वैल्यू कह सकते हैं। और सैंपल से हमने जो वैल्यू निकाली उसको हम क्या कहेंगे, एस्टिमेटेड वैल्यू। तो इन दोनों के डिफरेंस को क्या कहा जाएगा, सैम्पलिंग एरर। अब देखिए ये जो उत्पन्न होने के कारण इसको पढ़ने से पहले हम इस सैम्पलिंग एरर को एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। का जैसे कि एक गांव है, उस गांव में पांच किसान हैं, पांच किसान हैं A B C D E. इनकी जो इनकम हमने ले ली है कि एक किसान है उसकी इनकम कितनी है, पाँच सौ रुपये प्रतिदिन है। दूसरा जो बी किसान है उसकी किसी कितनी है, छह सौ रुपये प्रतिदिन है। सी किसान की कितनी है, सात सौ रुपये प्रतिदिन की है। डी किसान की कितनी है, आठ सौ रुपये प्रतिदिन। और जो ई किसान हमारा है उसकी कितनी है, नौ सौ रुपये प्रतिदिन है। हमने हमारे सर्वे में जो स्टडी हम कर रहे हैं उसमें हमने पांच किसानों की इनकम को ले लिया, सभी की इनकम माना कि क्या है, अलग अलग है, A B C D E की ये पांच जनों की इनकम है। अब इन पांचों की जो टोटल इनकम है वो कितनी हो गई है, तो 500 प्लस 600 प्लस 700 प्लस 800 प्लस 900 किया। इन पांचों की इनकम को ऐड कर दिया हमने तो हमारे पास में कितना आ गया, 3500 रुपये आ गया। अब इनका हम एवरेज निकाल लें तो एवरेज कितना होगा, 3500 कितने जनों की है, पांच जनों की है। पांच किसानों की जो इनकम है वो कितनी है, 3500 रुपये है। तो एवरेज कितना हो गया, तो 3500 में पाँच का हम डिवाइड कर देंगे तो कितना आ गया, औसत इनकम जो एवरेज इनकम है वो कितनी आई है, सेवन हंड्रेड रुपीज़। तो ये एक तरह से क्या हो गया हमारा कि जो हम सर्वे कर रहे थे उस पूरे यूनिवर्स में कितने थे, माना कि पांच किसान थे। हम छोटा सा एग्जांपल ले रहे हैं कि इस पूरे समूह में पांच किसान थे, पांचों किसानों की जो इनकम थी उसका एवरेज कितना आ गया, सेवन हंड्रेड। तो ये पूरे समूह का है, पूरे ग्रुप का है, जिसको हम पूरा यूनिवर्स कह सकते हैं। पूरे यूनिवर्स की जो एक्चुअल वैल्यू है, जो पैरामेट्रिक वैल्यू है वो कितनी है, सेवन हंड्रेड रुपीज़। अब देखिए हमने क्या किया कि स्टैटिकल सर्वे के लिए हमने सैम्पलिंग मेथड का यूज़ किया और सैम्पलिंग मेथड में हम क्या करते हैं, इस पूरे यूनिवर्स में जितनी यूनिट्स होती हैं उन सबको हमने लेते हैं, उनमें से हम कुछ को सिलेक्ट कर लेते हैं। माना कि इनमें से हमने दो किसानों को सिलेक्ट कर लिया और इन दो किसानों की इनकम कितनी, माना कि एक की है 500 और दूसरे की कितनी है 600 है। दो किसान हमने कोई से भी ले लिए हैं, माना कि उनकी इनकम कितनी है 500 है और दूसरे की कितनी है 600 है। तो टोटल इनकम कितनी होगी दोनों की मिला के 1100। और इन दोनों जो हमने सैंपल लिया था उसका हमने एवरेज निकाल दिया। तो एवरेज कैसे निकालोगे, दो किसान थे, टोटल इनकम कितनी है 1100 है, तो 1100 में दो का डिवाइड कर दिया तो कितना आ गया 550 आ गया। तो हमने जो सैंपल लिया था उसका एवरेज कितना आ रहा है 550, जबकि जो यूनिवर्स था पूरे समूह का जो एवरेज है वो कितना है 700 है। अब इन दोनों का जो डिफरेंस है 700 क्या है हमारी पैरामेट्रिक वैल्यू है, एक्चुअल वैल्यू है, जबकि एस्टिमेटेड वैल्यू जो हमने सैंपल लिए थे उसके बेसिस पर जो आई है वो कितनी है, एवरेज कितना है 550 है। इन दोनों का डिफरेंस कितना है 700 माइनस 550। तो दोनों का जो डिफरेंस है 150 का, इस 150 को ही हम क्या कहेंगे, सैम्पलिंग एरर कहेंगे। तो सैम्पलिंग एरर जो है वो किस वजह से आती हैं, जो हमने सैंपल लिए हैं, जैसे हमने दो सैंपल लिए हैं, अगर इन सैंपल की जो साइज है अगर हम बढ़ा दें, जैसे हम इसमें तीन सैंपल ले लें, चार सैंपल ले लें, जितने ज़्यादा सैंपल लेंगे उतनी ही जो ये एरर है वो एक तरह से क्या होगी, धीरे धीरे कम होती जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि जो सैम्पलिंग एरर होती हैं उनको हम ठीक कर सकते हैं। कैसे ठीक कर सकते हैं, जो सैंपल साइज होती है उसको बढ़ा के। अब ये एरर आती क्यों है, जैसे हमने समझ लिया है कि सैम्पलिंग एरर क्या होती है, पूरे यूनिवर्स की जो पैरामेट्रिक वैल्यू है, एक्चुअल वैल्यू है, और जो सैंपल से हमने निकाली है एस्टिमेटेड वैल्यू, अनुमानित मूल्य और वास्तविक मूल्य, ये हमारा हो गया वास्तविक मूल्य, ये हो गया अनुमानित अनुमानित मूल्य। इन दोनों के अंतर को हम क्या कहते हैं, सैम्पलिंग एरर कहते हैं। अब देखिए सैम्पलिंग एरर जो है वो क्यों आई है, उसके क्या रीज़न हैं। तो क्या रीज़न हो सकते हैं कि हमने जो सैंपल लिए पूरे यूनिवर्स में से, पूरे जनसंख्या में से, समूह में से जो सैंपल लिए हैं वो कम लिए, एक तरह से छोटा सा पार्ट हमने लिया है, इस वजह से ये मिस्टेक आई है। और इस मिस्टेक को कैसे दूर कर सकते हैं वो हम आगे देखेंगे। तो सबसे पहला क्या हो गया कि जो हमने सैंपल लिए हैं वो एक तरह से क्या होता है, जो एस्टिमेट करने के लिए जो सैंपल लिए गए हैं वो पूरे यूनिवर्स का एक पार्ट ही होता है। पूरे यूनिवर्स के एक पार्ट को हमने यूज़ किया। ये पूरा यूनिवर्स है, इसी में से हमने कुछ यूनिट को सिलेक्ट कर लिया था और उसको एज ए सैंपल के रूप में हमने यूज़ किया था। और जो सैंपल लिए गए थे हो सकता है कि वो रिप्रेजेंटेटिव नहीं हो, जो पूरे समूह का एक तरह से रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। प्रतिनिधि जो सैंपल हमने चयन किए वो हो सकता है कि वो प्रतिनिधि चयन, प्रतिनिधि सैंपल नहीं है, प्रतिनिधि प्रतिदर्श नहीं है। इस वजह से क्या हुआ, ये मिस्टेक हो गई है, ये एरर हो गई है। तो एरर, प्रतिचयन त्रुटि जो है, सैंपलिंग एरर होने का क्या रीज़न है, एक तो हमने जो सैंपल लिए हैं वो पूरे समूह में से एक उसका एक छोटा सा पार्टी होता है, और दूसरा कि हो सकता है कि जो सैंपल हमने सेलेक्ट किए हैं वो एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव आइटम्स नहीं होते हैं या प्रतिनिधि अगर सैंपल नहीं है तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ये मिस्टेक आएगी। अब देखिए इस मिस्टेक को कैसे दूर कर सकते हैं, कैसे कम कर सकते हैं, क्योंकि देखिए स्टैटिकल सर्वे अगर है तो उसमें मिस्टेक तो हमेशा आती है, उसको दूर मतलब दूर का मतलब ये हो गया कि हम उसको कम कर सकते हैं, कहना मतलब जब हम सर्वे कर रहे हैं उसमें हम कुछ बातों का ध्यान रखें, प्रिकॉशंस रखें, सावधानी रखें, तो सावधानी कर रख के इसको ठीक किया जा सकता है, उसमें कम किया जा सकता है। लेकिन मिस्टेक जो होगी वो हमेशा आती ही है, क्योंकि स्टैटिकल सर्वे जो होता है उसका नेचर ही ऐसा होता है, उसकी प्रकृति ऐसी होती है कि कुछ मिस्टेक तो इसमें रह ही जाती हैं। अब इसको कैसे दूर किया जा सकता है, तो पहला हो गया कि हमने जैसे पढ़ा था कि कारण क्या है, जो सैंपल हमने लिए वो कम लिए हैं, तो सैंपल की जो साइज है उसको अगर हम बढ़ा देंगे तो ये जो एरर है वो एक तरह से क्या होगी, कम हो जाएगी। तो सैंपल साइज जो प्रतिदर्श का आकार है उसको बढ़ा के एक तरह से इन एरर्स को, प्रतिचयन त्रुटियों को कम किया जा सकता है। और साथ ही साथ जो हम सैंपल यूज़ कर रहे हैं, सैंपल एक तरह से क्या होना चाहिए, रिप्रेजेंटेटिव सैंपल होना चाहिए, बेस्ट रिप्रेजेंटेटिव कह सकते हैं हम एक तरह से कि उस पूरे समूह का, उस पूरे यूनिवर्स का एक तरह से अच्छे से वो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं, इस प्रकार के सैंपल होना चाहिए। मतलब उन सैंपल्स में जो फ्लक्चुएशंस हैं, जो उतार चढ़ाव है, वो एक तरह से क्या होना चाहिए, मिनिमम होने चाहिए। जो सैंपल हमने लिए हैं अगर मिनिमम फ्लक्चुएशन वाला है तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ये जो एरर्स आ रही हैं वो एक तरह से नहीं आएगी। अब देखिए ये जो एरर्स होती हैं, जो Sampling Errors होती हैं वो कितनी होगी, ज़्यादा होगी या कम होगी, उसकी जो साइज़ होती है वो किसके ऊपर डिपेंड करती हैं कि हमने जो सैंपल साइज़ ली वो कितनी ली है। सैंपल का जो आकार है, सैंपल की साइज़ जितनी कम होगी, जो एरर सैंपलिंग एरर उतनी ही ज़्यादा होती हैं। तो सैंपलिंग की जो साइज़ है उसको अगर हम बढ़ा देंगे तो जो सैंपलिंग एरर है वो एक तरह से क्या होगी, कम होगी। दूसरा कि जो हमारी पॉपुलेशन है वो एक तरह से किस तरीके की है, होमोजेनिटी, मतलब उस पूरे समूह में से हमने पूरे समूह में जो भी यूनिट्स हैं वो जितनी सजाती होगी, होमोजीनियस होगी, तो उसमें से अगर हम सैंपल लेंगे वो भी होमोजीनियस होंगे, और ऐसी कंडीशन में सैंपलिंग एरर होने के जो चांसेस है वो एक तरह से क्या होंगे, कम होंगे। और फिर इनमें से हम जो सैंपल ले रहे हैं पूरे समूह में से, तो सैंपल लेने के लिए हम कौन सी मेथड का यूज़ कर रहे हैं, वो मेथड एक तरह से ज़्यादा उपयुक्त है या नहीं है, उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा कि जो हम सैंपल की टेक्निक यूज़ कर रहे हैं, इसमें से सैंपल का यूज़ करते हैं, सैंपल लेने की बहुत सारे अलग अलग टेक्निक्स होती हैं, तो कौन सी टेक्निक का हम यूज़ कर रहे हैं, इन सभी के ऊपर डिपेंड करेगा कि जो सैम्पलिंग एरर है वो उसकी साइज़ कितनी है, वो ज़्यादा है या कम है। और देखिए जो Sampling Errors होते हैं वो जनरली उसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो होते हैं अनायास या संयोगजन, कि जो हम स्टैटिकल सर्वे कर रहे हैं उसकी प्रकृति, उसका नेचर ही ऐसा होता है, इसलिए कभी-कभी इस प्रकार की जो एरर्स होती हैं वो आ ही जाती हैं। और फिर एक होती है पक्षपात संबंधी, कि जो हम डेटा कलेक्ट कर रहे थे या जो हमने सैंपल लिए थे, तो सैंपल लेते समय अगर इन्वेस्टिगेटर जो अनुसंधान करता है, अगर वो किसी तरह की कोई पक्षपात करता है या जो उत्तर देने वाला है वो किसी प्रकार के अगर पक्षपात करता है, तो उस वजह से जो Sampling Errors आते हैं उनको हम क्या कहेंगे, पक्षपात संबंधी त्रुटियां कहेंगे, बायस्ड एरर हम कह सकते हैं। तो ये तो हो गई हमारी प्रतिचयन त्रुटियां, Sampling Errors. एग्जाम्पल भी हमने देख लिया। दूसरा हमारा है गैर प्रतिचयन त्रुटियां या अप्रतिचयन त्रुटियां, जिसको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, Non sampling errors. अब देखिए जो हमने सैंपल लिया है उस सैंपल की साइज के अलावा अन्य प्रकार की कोई भी अगर सर्वे में त्रुटि हो जाती है, एरर्स आ जाती हैं, तो उनको हम क्या कहेंगे, Non sampling errors. मतलब जो एरर्स सैंपलिंग की वजह से नहीं आई हैं, जो हमने सैंपल की साइज ली है उस वजह से नहीं आई, अगर किसी अन्य कारण से आई है। अन्य कारण का मतलब कि जो हम डेटा कलेक्ट कर रहे थे उस डेटा कलेक्ट करते समय जो इन्वेस्टिगेटर हैं उसने किसी प्रकार की कोई लापरवाही कर दी है, या उसने उस समय उचित अगर कोई सावधानी अगर नहीं रखी है, या जो डेटा कलेक्ट करने वाले व्यक्ति हैं वो एक तरह से प्रशिक्षित नहीं है, उनको किसी प्रकार की अगर ट्रेनिंग नहीं मिली है या उनको अगर नॉलेज नहीं है, तो ऐसी कंडीशन में जो भी एरर्स आएगी, ठीक है, आंकड़ों की जो इकट्ठे किए गए हैं उनकी गलत जानकारी अगर ले ली जाए, या जो उत्तर देने वाला है उसने गलत इन्फॉर्मेशन दे दी है, या जो इन्फॉर्मेशन है उसको जब रजिस्टर में लिखा जा रहा है तो गलत तरीके से रजिस्टर में अगर भर लिया जाए, या फिर सामने वाला जो उत्तर देने वाला है वो सही तरीके से उत्तर नहीं दें। जैसे कि प्रश्नावली का हमने यूज़ किया है तो प्रश्नावली के कुछ क्वेश्चंस ऐसे हो सकते हैं जो उसके समझ में नहीं आए, या प्रश्नावली के आंसर भर के वो वापस भेजे ही नहीं जो इन्वेस्टिगेटर अनुसंधानकर्ता के पास में। तो इस तरीके की जो त्रुटियां आएगी उनको एक तरह से हम क्या कहेंगे, अप्रतिचयन त्रुटियां कहेंगे, Non Sampling Errors कहेंगे। और Non Sampling Errors जो होती हैं वो सैम्पलिंग एरर से एक तरह से ज़्यादा गंभीर होती हैं, क्योंकि देखिए Sampling Errors जो होती हैं उनको तो हम जो सैम्पलिंग साइज हैं, प्रतिदर्श का आकार है, उसको बढ़ा के कम कर सकते हैं, लेकिन इन अप्रतिचयन त्रुटियों में एक तरह से कमी करना संभव नहीं होता है, कम चांसेस होते हैं, इसलिए ये ज़्यादा गंभीर माने जाती हैं। Sampling Errors के कंपैरिजन में Non Sampling Errors एक तरह से ज़्यादा गंभीर होती हैं। अब देखिए जो Sampling Errors हम करते हैं, ठीक है, जब सैंपल लेके तो उस समय कोई गलत जानकारी आ गई है, अनुत्तर संबंधी हो गई है, त्रुटियों की संभावना जो हमेशा बनी ही रहेगी। जैसा कि हमने कहा है कि ये स्टैटिकल जो सर्वे करते हैं उसमें हमेशा ऐसा होता ही है। तो ये एक तरह से कोई बड़ी बात नहीं होती है कि गलतियां होती हैं, एरर्स होती हैं, ऐसा स्टैटिकल सर्वे माना जाता है। लेकिन अगर ये जो गलतियां हैं, अगर वो इस प्रकार की गलतियां हैं, उसमें लिखते रिकॉर्ड लिखते समय अगर मिस्टेक कर रहे हैं तो ये एक तरह से ज़्यादा गंभीर मानी जाती हैं। इसके लिए उचित सावधानी रखनी चाहिए ताकि जो गलतियां हैं वो एक तरह से नहीं हो, इस प्रकार की जो गलतियां हैं वो नहीं होनी चाहिए। Non Sampling Error जो है वो एक तरह से नहीं होनी चाहिए। अब Sampling Errors और जो एक सर्वे जो होता है, एक हमारा होता है सैम्पलिंग सर्वे होता है, दूसरा होता है सेंसस सर्वे। तो इन दोनों प्रकार के सर्वे में जो Non Sampling Errors होती हैं उसकी संभावना बनी रहती है। देखिए जब हम सेंसस मेथड का यूज़ करते हैं, सेंसस मेथड में एक तरह से क्या होता है, सारी यूनिट को हम लेते हैं, और जब हम सारी यूनिट को लेते हैं एक तरह से, ठीक है, मतलब कि कंप्लीट इन्यूमरेशन कह सकते हैं हम, तो पूरे यूनिवर्स को लेकर अगर हम स्टडी करते हैं, सेंसस मेथड का अगर हम स्टडी कर रहे हैं, तो इसी कंडीशन में जो Sampling Errors हैं वो एक तरह से नहीं होगी। सैम्पलिंग एरर एक तरह से क्या होगी, एब्सेंट होगी। सैम्पलिंग एरर कब एब्सेंट होती हैं, जब हम स्टडी करने के लिए सेंसस मेथड का यूज़ कर रहे हैं, मतलब उस समूह की सारी यूनिट्स का यूज़ कर रहे हैं, उसमें से अगर हम सैंपल लेते हैं और उसका अगर यूज़ करते हैं स्टडी करने के लिए, सर्वे करने के लिए, तब एक तरह से एरर आती है। अब देखिए Non Sampling Error वो कौन-कौन सी हो सकती हैं, कि जैसे जो आंकड़े हैं उनके अर्जन करने में त्रुटियां हो सकती हैं, अनुत्तर संबंधी नॉन रिस्पॉन्स से संबंधित हो सकती हैं, पक्षपात के कारण हो सकती हैं, या फिर माप से संबंधित हो सकती हैं। सबसे पहले अगर हम आंकड़े अर्जन की बात कर रहे हैं कि जो आंकड़े इकट्ठे किए जा रहे हैं, जो आंकड़े इकट्ठे किए गए हैं उनको अगर रजिस्टर में रिकॉर्ड के रूप में अगर दर्ज किया जाता है, तो इस स्थिति में अगर गलत उत्तर दर्ज कर लिए जाएं तो गलत उत्तर दर्ज करने से जो त्रुटि होगी वो आंकड़े अर्जन से संबंधित है। जैसे माना कि एक सर्वेक्षण करता है, वो किसी वस्तु की कीमत के आंकड़े एकत्रित करता है कि माना कि कोई वस्तु है, जैसे कि हम कोई कुछ भी वस्तु ले सकते हैं, माना कि हमने जैसे ले लिए हैं कि बनाना, बनाना की जो प्राइस है जैसे अलग अलग सब्जी की जो शॉप्स होगी उन पर अलग अलग हो सकती है। कहीं पर जैसे इसकी प्राइस थर्टी रुपीज़ पर किलोग्राम है, कहीं पर ट्वेंटी फाइव रुपीज़ पर किलोग्राम है। तो इसका मतलब क्या हो गया, एक ही वस्तु की जो प्राइस होती है वो एक तरह से अलग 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 शॉप पर एक तरह से क्या हो सकती हैं, अलग अलग हो सकती हैं। उसका कारण कुछ भी हो सकता है, लेकिन हम जनरली क्या करते हैं स्टडी करने के लिए जो इनकी एवरेज प्राइस होती है उसी को लेते हैं। तो इस तरीके से देखो कीमत अलग होने का कारण क्या हो सकता है कि हो सकता है कि तीस रुपये किलो वाली जो चीज़ है उसकी क्वालिटी अच्छी हो, ट्वेंटी फाइव वाली जो है वो अच्छी नहीं हो, कुछ भी कारण हो सकता है। जब हम सर्वे करते हैं, स्टडी करते हैं, उसमें हम क्या करते हैं, केवल जो एवरेज प्राइस होती है उसी को लेते हैं। साथ ही साथ देखिए आंकड़ों अर्जन में जैसे कि हम किसी नंबर को अगर हम रिकॉर्ड में लिख रहे हैं जैसे कि थर्टी वन है, उसकी जगह अगर हमने थर्टीन लिख दिया है जैसे, तो इस प्रकार की जो मिस्टेक्स होती हैं, एरर्स होती हैं, वो एक तरह से क्या होती हैं, आंकड़े अर्जन में त्रुटियां होती हैं, नॉन सैम्पलिंग एरर से रिलेटेड होती हैं। और ये बहुत ही ज़्यादा गंभीर होती हैं क्योंकि जब रिकॉर्ड में हमने थर्टी वन की जगह थर्टीन लिख दिया है तो ये बहुत बड़ी मिस्टेक मानी जाएगी। फिर उसके बाद में दूसरी अगर हम कहें अनुत्तर संबंधी त्रुटियां या गैर प्रतिक्रिया संबंधी हो सकती हैं। अनुत्तर अनुत्तर का मतलब क्या हो गया, नॉन रिस्पॉन्स का मतलब कि जो सामने उत्तरदाता होता है, जिसका भी स्टैटिकल सर्वे जो हम कर रहे हैं उसकी जो सूची बनाई जाती है, उस सूची में जिस भी उत्तरदाता का नाम होता है, अगर उस उत्तरदाता से संपर्क नहीं हो पाए तो इस स्थिति में क्या होगा, हमें आंकड़े जो डेटा है वो नहीं मिल पाएंगे। या हो सकता है कि अगर उससे संपर्क हो जाए वो उन प्रश्नों का उत्तर देने से मना कर दे, ये भी हो सकता है। या फिर अगर हमने उत्तर उनके जो डेटा है उसको कलेक्ट करने के लिए प्रश्नावली, क्वेश्चनरी जो होती हैं, अगर उस विधि का यूज़ किया है तो उसमें बहुत सारी मिस्टेक हो सकती है कि जो प्रश्नावली उसमें जो बहुत सारे क्वेश्चंस हो सकते हैं उसका सभी प्रश्नों का उत्तर देना हो सकता है व्यक्ति अच्छा नहीं समझे, या हो सकता है कि उसको उत्तर भर के वो वापस जो सर्वेक्षण करता है, अनुसंधान करता है, उसके पास में नहीं भेजे, तो इसमें भी बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये सारी जो प्रॉब्लम होती है उसको हम किस में लेते हैं, अनुत्तर संबंधी त्रुटियों में, नॉन रिस्पॉन्स एरर्स में हम लेते हैं, गैर प्रतिक्रिया त्रुटियां कहते हैं। फिर नेक्स्ट होता है पक्षपातपूर्ण रवैया होता है, बायस्ड। ठीक है, पक्षपात में क्या होता है कि जो पूरे समूह में से पूरे जो हमारा सेंस, पूरा हम एक तरह से पॉपुलेशन कह सकते हैं, यूनिवर्स कह सकते हैं, तो उस यूनिवर्स में से हम कुछ सैंपल ले रहे हैं, तो जिन सैंपल को लेना जरूरी होता है क्योंकि वो एक तरह से क्या होते हैं, माना कि रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, तो अगर उन सभी को हम सम्मिलित नहीं कर पा रहे जिनको सम्मिलित करना आवश्यक होता है, तो इस प्रकार की जो कंडीशन होती है उसको हम क्या कहेंगे, पक्षपातपूर्ण रवैये से जो भी एरर्स आ रही हैं। और फिर नेक्स्ट हो सकती हैं माप से संबंधित हो सकती हैं कि जो डेटा है उनको कलेक्ट करने के लिए जो माप यूज़ किया जा रहा है। माना कि एक टीचर हैं, वो अपने स्टूडेंट को एक टेबल है उसका मेजरमेंट करने के लिए कहता है। सभी के पास में माना कि उसको मेजरमेंट करने के लिए छात्रों को अलग अलग फीते दिए जाते हैं। तो इसकी कुछ छात्र जो हैं वो इसका जो माप लेते हैं, माना कि पूरा आगे जैसे कि पाँच पॉइंट आठ पॉइंट में जितना भी आता है उनको भी ले लेते हैं। और कुछ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो केवल राउंड फिगर में जैसे कि हाँ पाँच फीट है या सिक्स फीट है या सेवन फीट है इस तरीके से, तो दशमलव ले जो लिया जा रहा है उसमें हो सकता है किसी प्रकार की कोई मिस्टेक हो सकती है। ठीक है, तो छात्रों द्वारा जो भी ये माप लिए गए हैं उसमें एक तरह से क्या हो सकता है, अंतर हो सकता है। ये अंतर किस कारण से हो सकता है कि जो इन मापों का प्रयोग करने के लिए जो फीता लिया गया है वो फीता एक तरह से अलग अलग हो सकता है, फीते में अंतर कारण हो सकता है, या फिर जो अलग अलग स्टूडेंट्स हैं वो इनका जो मेजरमेंट कर रहे हैं उनकी उन स्टूडेंट्स की लापरवाही हो सकती है। तो इन कारण से जो भी एरर्स आएगी उनको हम एक तरह से क्या कहेंगे, माप संबंधी त्रुटियां कहेंगे, मेजरमेंट से रिलेटेड जो एरर्स होती हैं। तो इस तरीके से नॉन सैम्पलिंग जो एरर्स होते हैं वो ये सारे हो सकते हैं। इनमें पब्लिकेशन, जब आंकड़ों को प्रकाशित किया जाता है उस समय मिस्टेक हो जाती है, जैसे प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती हैं, तो ये एरर कौन सी होगी, पब्लिकेशन एरर भी कह सकते हैं। या जो उत्तरदाता है वो सभी प्रश्नों के उत्तर नहीं देता है तो नॉन रिस्पॉन्स एरर भी हम इनको कह सकते हैं। तो ये सारी एरर्स जो होती है वो नॉन सैम्पलिंग एरर होती हैं। अब देखिए जो नॉन सैम्पलिंग एरर्स होती हैं उनको कैसे दूर किया जा सकता है। जो तो जैसा कि हमने पढ़ा था कि नॉन सैम्पलिंग एरर में जो डेटा कलेक्ट करने वाले हैं अगर अच्छे नॉलेज वाले नहीं हैं, उनको ट्रेनिंग नहीं मिली हुई है, प्रशिक्षित नहीं है, तो इसी कंडीशन में ये एरर्स आ सकती हैं। तो इन एरर को रिड्यूस करने के लिए, कम करने के लिए क्या करना चाहिए, जो डेटा कलेक्ट करने वाले जो कर्मचारी हैं, जो एम्प्लॉय हैं, एक तरह से वो एक तरह से क्या होना चाहिए, ट्रेंड होना चाहिए, प्रशिक्षित होना चाहिए, प्रशिक्षित लोगों को काम पे लगाना चाहिए। साथ ही साथ जो लोग डेटा कलेक्ट कर रहे हैं या स्टैटिस्टिकल सर्वे में अपना योगदान दे रहे हैं, उनकी जो एफिशिएंसी होती है, उनकी जो कार्य क्षमता होती है, उसमें एक तरह से वृद्धि करनी चाहिए। और साथ ही साथ जो इक्विपमेंट्स हैं, उपयुक्त जो माप है, उनका प्रयोग करना चाहिए। और इन सभी बातों का ध्यान रख के जो नॉन सैम्पलिंग एरर्स हैं उनको एक तरह से कम किया जा सकता है।